हेलो स्टूडेंज यूपी एसी गाइडिंग प्रिंसबल्स चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है हम उत्राखन ने एक समग रहते हैं जो कि परिक्षावारी प्रकाशन की बुक है इसको स्टडी कर रहे थे और अपने प्रीवेस लेक्षर में हमने उत्राखन की जो इं सबसे पहला कोशन है उत्राखन राज्य में प्रस्तावित इंलेंड कंटेनर डीपो दो हजार बीस इकिस में कौन सा है ठीक है कहां पर प्रस्तावित है तो राज्य में प्रस्तावित इंलेंड कंटेनर डीपो हरीद्वार में प्रस्तावित है और प्रस्तावित जो इंलें container डीपो राज़े में प्रिस्तावित हुआ है या प्रिस्तावित किया गया है उसके बाद next question है उत्राखट राज़े में दो रूलर बिजनेस incubators निर्माणा धीन है उत्राखट राज़े में दो रूलर बिजनेस इनक्यूबेटर्स निर्माना धीन हैं, कोड़द्वार पौड़ी वह हवालबाग अल्मोडा में उसके बाद नेक्स कॉशन है, भारत वह तिबबत चीन के बीच ब्यापार होता है कहां से ब्यापार होता है भारत व तिब्बत चीन के बीच ब्यापार होता है तकला कोट मंडी पिथोरागड से भारत व तिब्बत चीन के बीच ब्यापार होता है next question है भारत द्वारा विदेशों को किये जाने वाले कुल निरियात में उत्राखंड का भाग कितना है 2019-20 के according भारत द्वारा विदेशों को किये जाने वाले कुल निरियात में उत्राखंड का भाग है लगभग 0.48% ठीक है जो भारत के द्वारा जो विदेशों को जो एक्सपोर्ट किया जाता है जो कुल निरियात किया जाता है उसमें उत्राखन के द्वारा किया जाने वाला एक्सपोर्ट कितना प्रतिशत है लगभग 0.48% ठीक है यानि 1% से भी कम है और ये कब का डेटा है 2019 बीस का डेटा है ठीक है उसकी बाद नेक कोश्चन है पसु उत्पाद, बनस्पती उत्पाद, सहद, पशुव, बनस्पती वशा, तयार खाद्य पदार्थ, खनिज उत्पाद, राशाइनिक उत्पाद, प्लास्टिक एवं रबर उत्पाद, खल संबंधी उत्पाद, लकडी एवं लकडी उत्पाद, वस्त्र एवं वस्त्र उत उपकरण रक्षा संबंधी उपकरण आदी हैं राजसे की जाने वाली निर्यातक वस्तुएं ये क्या है सभी राजसे इनको निर्यात किया जाता है यानि उत्राखन राजसे इन सभी को एक्सपोर्ट किया जाता है यानि दूसरे जगहे पर भेजा जाता है तो ऐसे कौन-कौ पशु उत्पाद, वनस्पती उत्पाद, शहद, पशु वनस्पती वशा, तैयार खाद्य पदार्थ, खनिज उत्पाद, राशाइनिक उत्पाद, प्लास्टिक, एवम रबड उत्पाद, खाल संबंधी उत्पाद, लकडी एवम लकडी उत्पाद, वस्त्र एवम वस्त्र परिवहन संबंधी उपकरण रक्षा संबंधी उपकरण आदि सभी क्या हैं उत्राखंड राज से निर्यात की जाने वाली वस्तुएं हैं जिनकों की राज से निर्यात किया जाता है यानि दूसरी जगहों पर एक्सपोर्ट किया जाता है नेक्स कोशन है राज गठन के समय प्रदेश में कुल व्रहत वर मिनी ओध्योगिक आस्थान तथा ओध्योगिक छेत्र थे 46 ठीक है 46 उस टाइम पे जब राज गठन हो रहा था तो प्रदेश में कुल व्रहत वर मिनी ओध्योगिक आस्थान तथा ओध्योगिक छेत्रों की सं उसके बाद next question है राज में और द्योगिक आस्थापना सुविधाओं के विकास हेतू 2002 में गठित किया गया है राज और द्योगिक विकास निगम लिमिटेड जिसे की सिड्कुल कहा जाता है ठीक है सिड्कुल का राज में और द्योगिक आस्थापना सुविधाओं के विकास 2002 में गठित किया गया है राज ओध्योगिक विकास निगम लिमिटेड सिड्कुल का यानि जो सिड्कुल है उत्राखंड में जो कि क्या है राज ओध्योगिक विकास निगम लिमिटेड है इसका गठन दो हजार दो में किया गया किसलिए किया गया राज्य में और द्योगिक आस्थापना सुविधाओं के विकास है तू दो हजार दो में राज्य में जो सिद्कुल शिद्कुल की फुल फॉर्म क्या है राज और द्योगिक विकास निगम लिमिटेड सिटकुल का गठन कप किया गया 2002 में किया गया ठीक है सिटकुल से कोशिन भी आ सकता है राज में और द्योगिक आस्थापना सविधाओं के विकास है तू 2002 में गठित किया गया है राज ओद्योगिक विकास निगम लिमिटेड सिड्कुल का उसके बाद नेक्स कोशन है सिड्कुल का मुख्याले कहां पर है सिड्कुल का मुख्याले है IT पार्क दहरादून में सिड्कुल का मुख्याले कहां है सिड्कुल का मुख्याले है आईटी पार्क दहरादून में निक्स कोशिन है राज्य में सिटकुल द्वारा विक्सित किये गए साथ बड़े ओध्योगिक आस्थान है सबसे पहला है एकिकरत ओध्योगिक आस्थान हरी द्वार ठीक है जो हरीद्वार में जो सिटकुल है उसका नाम है एक इकरत और जोगिक आस्थान हरीद्वार दूसरा सिटकुल बनाया गया है एक इकरत और जोगिक आस्थान पंतनगर उधम सेहनगर ठीक है पंतनगर उधम सेहनगर में और उसके बाद नेक्स्ट है ESIPL सतारगंच उधम सेहनगर में इसके बाद चोथा बनाया गया है फार्मासिटी सेला कुई दहरादून में ठीक है पाचवा बनाया गया है सिगड़ी ग्रोथ सेंटर कोटद्वार पौणी में उसके बाद 6 नमबर का जो आद्या ओध्योगिक आस्थान है सिटकुल के दबारा निर्वित किया गया है IT पार्क दहरादून उसके बाद नेक्स्ट है सात्वा जो की बनाया गया है सिटकुल फेस टो सतारगंच में ठीक है तो ये क्या है राज्य में सिडगुल के द्वारा विक्सित किये गए साथ बड़े ओध्योगिक आस्थान है सबसे पहला है एकिकरत ओध्योगिक आस्थान हरी द्वार का ठीक है जो कि राज्य में सबसे बड़ा है और सबसे ज़्यादा रोजकार ये देता है इसके द्वारा दिये जाते हैं प्रदान किये जाते हैं एकिकरत ओध्योगिक आस्थान हरी द्वार सेकंड नमबर पे है एकिकरत ओध्योगिक आस्थान पंतनगर उधम सहनगर उसकी बाद तीसरे नमबर पे है एस आई पी एल सितारगंच उधम सहनगर चौते नमबर पर है फार्मा सिटी सेला कोई दहरादून पाच्वा है सिगड़ी ग्रोथ सेंटर कोट द्वार पॉड़ी में सिक्स नमबर में है आईटी पार्क दहरादून सेवन्थ नमबर पर है सिडकुल फेज टू सितार गंज अगर नॉर्मल ये पूछा जाए कि राजी में सिडकुल द्वारा विक्सित किये गए कितने ओध्योगी का स्थान है तो सिडकुल के द्वारा साथ बड़े ओध्योगी का स्थानों को मिन्द मिन स्थानों पर विकाश किया गया है इनका या विक्सित किया गया है सबसे पहले तो सिटकुल द्वारा क्या है एक सिटकुल बनाया गया है हरी द्वार में उधम सेह नगर में सतारगंश में और दहरादून में कोट द्वार पौडी में दहरादून में ठीक है एक आईटी पार्क है दहरादून में और एक फार्मासिटी सेला कुई है एक सिडकुल फेस्टो सितारगंच और हमने प्रदीश और सबसे पहला reg magari अगल, सबसे जाला लोगों को रोजगार प्रदीश में ठीक है , हमने पड़ा 2 अगल बनत नगर , ठीक है तो ये सातों हमने बड़े अध्योगी कास्थान, जो की सिड़कुल द्वारा निर्मित है, सिड़कुल द्वारा विक्सथ किये जा रहे हैं, ठीक है, इसको हमने पढ़ा, इसके बाद नेक्स्ट है, नो ब्रहद अध्योगी कास्थान कहां कहां पर हैं, जो की सिड़कुल के वारा अभी विकाशा धीन यानि इनका विकाश किया जाना है तो ऐसे कौन कौन से नो नौ व्रहत ओद्योगी का स्थान है प्रदेश में पटेल नगर व विकास नगर जो की दहरादून में है सिताबपुर पौडी में रुड की हरीद्वार भीमताल नैनिताल में काशिपूर वा रुद्रपुर उधम शिहनगर में पाताल देवी अलमोडा में वा विण पितोरागर में आदी ये सबी क्या है ये ऐसे नो व्रहत ओद्योगी का स्थान है जिनका की सिड़कुल के द्वारा विकास किया जाना है ठीक है यानि यहाँ पर डवलप्मेंट चल रहा है ये पटेल नगर वा विकास नगर धहरादून में सितापपुर पौडी में रुड की हरीद्वार में भीमताल जो की नरीताल में है वहाँ पर काशिपुर वरुद्रपुर उधम सेहनगर में और पाताल देवी अलमोडा में और विण जो की एक स्थान है पितोरागर में उसके बाद नेक्स्ट है इन सभी जगों पर ठीक है विड़ पितोरागर में सिद्कुल द्वारा विकाशा धीन है नौ व्रहत ओद्योगिक आस्थान इसके बाद नेक्स्ट है मिनी ओद्योगिक आस्थान कहा पर विक्सित किया जा रहे हैं ये सभी सिद्कुल के द्वारा ही वि कास भी किया जा रहा है। से है नगर, पुनेठी, चंपावत, द्वाराहाट, चिलिया, नौला, भिकिया, सेड, अल्मोडा, गरुण, बागी, श्वर्व, मुन्शारी, पिथोरागण में सिड्कुल के द्वारा विक्षित किये जा रही है। रगवार, दहरादून, बुवाखाल, पौडी, लक्ष मोली व सरोट टिहरी में, कालेश्वर चमोली में, भटवानी सेड, रुद्रप्रियाग में, मोरी, डूंडा, गवाणा, व पुरोला उत्तरकाशी में, लक्षर हरिद्वार में, बेताल घाट ननिताल में, किच्छा उ मिनी ओध्योगिक आस्थान विक्षित किये जा रही है, इसके बाद, नेक्स कुशन है, दवा एवम जड़ी बूटी उद्योगों के लिए, विक्षित किया गया ओध्योगिक आस्थान कौन सा है, उत्राखंड राजे में, दवा एवम जड़ी बूटी उद्योगों के लि फार्मासिटी सेलाकुई दहरादून धिक है कि दवा एवं जणी बुटी उद्योगों के लिए विक्सित किया गया और जोगिक आस्थान कहां पर है फार्मासिटी सेलाकुई यह कहां पर है तहरादून डिस्टिक में है उसके बाद नेक्स कोशिन है सगंध उद्योगों को बढ़ावा देने ही तू सिड़कुल द्वारा 41 एकड में काशीपुर में विकाशा धीन है एरोमा पार्क ठीक है उसके बाद नेक्स्ट है हरी द्वार में 96 एकड छेतर में विकासा धीन है मेडिकल डिवाइस पार्क मेडिकल डिवाइस पार्क कहाँ पर बनाया जाना है हरी द्वार में 96 एकड छेतर में विकासा धीन है मेडिकल डिवाइस पार्क ठीक है कहां पर बनाए जाना है medical devices park हरी द्वार में 96 एकड़ छेतर में विकासा धीन है medical devices park उसके बाद next question है हरी द्वार में pharma city के करीब 75 एकड़ छेतर में विकासा धीन है दूसरा pharma city ठीक है एक pharma city की अभी हमने बात की जोकी सेलाकुई दहरादून में है ठीक है अब हमने पढ़ा कि दवा एवं जड़ी मूटी उद्वार के लिए विक्सत किया गिया ओद्वा की कास्थान है pharma city सेलाकुई जोकी कहां पर है pharma city सेलाकुई दहरादून डिस्टिक में है और इस question में कहा गया है फार्मासिटी के करीब 75 एकर छेत्र में विकासा धीन है दूसरा फार्मासिटी उसके बाद जोकी हरीद्वार में बनाया जाएगा इसके बाद next question है सरवादिक उद्वादिक उद्वादिक की स्थापना वाला ओद्वादियोगिक आस्थान है एकिकरत उद्वादिक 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 उद्वाद अगर पूछा जाए कि महिला उद्यमिता पार्क कहा पर स्थापित किया गया है महिला उद्यमिता पार्क उसके बाद नेक्स कोशिन है राज्य के पारंपरिक उद्योग है राज्य के पारंपरिक उद्योग कौन कौन से है फरनीचर, कागज, चीनी, वस्त रैवं, सिमेंट उद्योग ये राज्य के पारंपरिक उद्योग है फरनीचर, काग, जीनी, वस्त रैवं, सिमेंट उद्योग, उत्राखंड राज के पारंपरिक उद्योग है और महिला उद्यमिता पार्क का स्था, पार्क को कहां पर स्थापित किया गया है महिला उद्ध्यमिता पार्क को प्रदेश शरकार द्वारा महिला उद्ध्यमियों हेतु सिद्ध कुलव सितारगंज फेज टू में स्थापित किया गया है उसके बाद नेक्स कोशिन है इसके बाद नेक्स कोशिन है नेशनल हैंड लूम एक्सपो का नियमित आयोजन कहां पर किया जाता है दहरादून में नेशनल हैंड लूम एक्सपो का नियमित आयोजन दहरादून में किया जाता है नेक्स कोशिन है नन्दा देवी सेंटर ओफ एक्सिलेंस फोर हैंड लूम एंड नेचरल फाइबर कहां पर स्थापित है मटेना अलमोडा में नंदा देवी, Center of Excellence for Hand Loom and Natural Fiber, कहां पर स्थापित है? मटेना अलमोडा में Next question है, National Institute of Fashion Technology की स्थापना कहां पर की जानी है? दहरादून में की जानी है National Institute of Fashion Technology की स्थापना की जानी है? दहरादून में उसके बाद Next है, Silk Park है Silk Park कहां पर है? दहरादून में Next question है, हरी प्रशाद टम्टा परमपरागत शिल्प उन्नियन केंद्र कहां पर है? गरुणा बाज अलमोडा में Next question है, पंचा चुली बूलन है पंचा चुली बूलन कहां पर है? पंचा चुली बूलन अलमोडा में है पंचा चुली बूलन कहां पर है? पंचा चुली बूलन अलमोडा में है Next question है, टेक्स्टाइल पार्क कहां पर प्रस्तावित है? टेक्स्टाइल पार्क जश्पूर काशिपूर में प्रस्तावित है टेक्स्टाइल पार्क कहां पर प्रस्तावित है? जश्पूर काशिपूर में Next question है, एगर पूचा जाए, ज़ो वूलन टेक्स्टाइल पार्क है वो कहां पर प्रस्तावित है? उद्धित है वह भीमतला चमोली में प्रस्तावित है उसके बाद नेक्स कोशन है पतंजली हर्बल एवं फूड पार्क जो कि राज्य का फर्स्ट फूड पार्क है पहला फूड पार्क है कहाँ पर बनाया गया है? पदार था हरीद्वार में पतंजली हर्बल एवं फूड पार्क जो कि राज्य का पहला फूड पार्क है कहाँ पर बनाया गया है? पदार था हरीद्वार में उसके बाद नेक्स कोशन है हिमालियन मेगा फूड पार्क राज्य का सेकिन फूड पार्क है जो हिमालियन मेगा फूट पार्क है वह है राज्य का सेकंड फूट पार्क है कहां पर बनाया गया है महुवा खेडा काशीपूर उधम सेहनगर में और राज्य का पहला फूट पार्क कहां पर बनाया गया है पदार्था हरीद्वार में और राज्य के पहले फूट पार्क का नाम गया है पतंजली हर्बल एवम फूड पार्क ठीक है जो कि पदार्था हरी द्वार में बनाया गया है और राजिका सेकंड फूड पार्क कहाँ पर बनाया गया है महुआ खेडा काशीपूर उधम सेहन अगर में हिमालियन मेगा फूड पार्क के नाम से राजिका दूसरा फूट पार्क बनाया गया है कहाँ पर महुआ खेड़ा काशिपूर उधं सेहन अगर में next question है mini food park mini food park कहाँ पर बनाया गया है mini food park बनाया गया है स्यामलाताल चमपावत में यह भी important है इसको ध्यान रखिएगा mini food park कहाँ पर बनाया गया है शामला ताल चंपावत में मिनी फूट पार्क बनाया गया है कहां पर प्रस्तावित है, सितार गंज उधम सेह नगर में और साथ ही सहस्पुर दहरादून दो जगहों पर केंद्र द्वारा मिनी स्पाइस मसाला पार्क को प्रस्तावित किया गया है पहला है सितारगंज उधमसे नगर और दूसरा है सहसपुर दहरादून दोनों ही जगे पर केंद्रद्वारा मीनी स्पाइस मसाला पार्क उत्राखंड में प्रस्तावित किया गया है कहां कहां पर सितारगंच उधमसिहनगर और सहस्पुर दहरादून में उसके बाद नेक्स कोशिन है पीतल के कारियों के लिए पीतल नगरी के नाम से प्रशिद्ध है मर्चूला अल्मोडा अल्मोडा में जो मर्चूला नाम अगस्थान है वह पीतल के कारियों के लिए पीतल नगरी के नाम से प्रशिद्ध है मर्चूला अल्मोडा इसके बाद नेक्स देखते हैं रेशम कीट पालन एवम कोकून उतपादन प्रिसिक्षन केंद्र कहां पर बनाया गया है रेशम सहकारी संग प्रेमनगर दहरादून में नेक्स कोशिन है प्रदेश के शिल्प उतपादों का दूसरे राज्यों में विपढन किस ब्रैंड नेम से किया जाता है प्रदेश के शिल्प उतपादों का दूसरे राज्यों में विपढन हिमादरी ब्रांड नेम से किया जाता है ठीक है जो प्रदेश के शिल्प उतपाद है उनका दूसरे राज्यों में विपढन किया जाता है हिमादरी ब्रांड नेम से ठीक है सिल्प उत्पादों का, अगर दूसरे राजों में उनको बेचा जाता है, उनका विपणन किया जाता है तो उसके लिए उनका ब्रांड नेम क्या दिया गया है, हिमादरी, किसके लिए, सिल्प उत्पादों के लिए उसके बाद नेक्स कोशन है देश इस्तरिये हिमादरी एमपोरियम इस्थापित किया गया है ठीक है देश इस्तरिये यानि नैशनल लेवल पे हिमादरी एमपोरियम कहां पर इस्थापित किया गया है उत्राखंड भवन नई दिल्ली में ठीक है देश इस्तरिये हिमादरी ए इंपोरियम है वह कहां पर स्थापित किया गिया है जिला उद्योकेंद्र दहरादून में इसको धान रखेगा नेशनल लेवल में यानि देश इस्तरिय हिमादरी एंपोरियम पूछेगा तो इसका अंसर होगा उत्राखंड भावन जो की नई दिल्ली में बनाया गया है वहा इसको पूछा जाया तो यह कहां पर स्थापित है इसको स्थापित किया गयाitel है उत्तराखंड प्रदेश में इस्तापित चार MSME MSME सिल्फ हाट है कहां कहां पर है दून, बिढ, पिथोरागड दून यानि दहरादून में बिढ जो कि पिथोरागड में है भीम तल्ला जो कि चमूली डिस्टिक में है वह काशीपुर में इन चार इस्थानों पर क्या किया गया है MSME ठीक है माइक्रो, स्मॉल एंड, माइक्रो, स्मॉल एंड, मीडियम इंटरप्राइज जो है उसके सिल्फ हाट है कौन-कौन से प्लेसिस पर दहरादून के दून में बिढ यानि पिथोरागड में भीम तल्ला चमूली में और काशीपुर में ये चार MSME सिल्फ हाट है उसके बाद नेक्स कोशन है कथ्या उद्योग जो कथ्या उद्योग है वह कहाँ पर है हल्दवानी नैनी ताल में कथ्या उद्योग है हल्दवानी नैनी ताल में नेक्स कोशन है बैत फरनीचर उद्योग बैत फरनीचर उद्योग कहां पर है बैत फरनीचर उद्योग है दहरादून हरीद्वार नैनी तालव अल्मोडा में दहरादून हरीद्वार नैनी तालव अल्मोडा में क्या है बैत फरनीचर उद्योग है नेक्स्ट है लकडी फरनीचर उद्योग तो लकडी फरनीचर उद जहरादून में है वह हरीद्वार में है नेक्स्ट है सबसे पुरानी शूती वस्त्रमिल कौन सी है काशिपूर में है प्रदेश में सबसे पुरानी शूती वस्त्रमिल कहां पर है काशिपूर में है नेक्स्ट कोशिन है उनी वस्त्रुद्योग उनी वस्त्रुद्योग कहां पर लगाया गया है प्रदीश में अलमोडा बागिश्वर पॉडि चमोलिव उत्तरकाशी में निक्स कोशिन है भेड 좋은 की चटाई दन के लिए प्रशिध है जिसा कि दन कहते हैं दन के लिए प्रशिध है नाकूरी उत्तरकाशी किसके लिए भेड उन से बनी जो चटाई है जिसको की दन कहा जाता है ठीक है भेड उन की चटाई जो दन है उसके लिए कौन सा स्थान प्रिशिद है नाकुरी उत्तरकाशी में भेड के उन की चटाई बनाई जाती है ठीक है दन जिसे की दन कहा जाता है और नाकुरी उत्तरक उन से बनने वाली जिससे की धन कहा जाता है उन के लिए वित रिघना काशी है उनी शालो तथा तामर सिल्प के लिए विशेश रूप से प्रशिद्ध है उनी शालो तथा तामर सिल्प के लिए विशेश रूप से प्रशिद्ध है उनी शालो तथा तामर सिल्प के लिए विशेश रूप से प्रशिद्ध है उनी शालो तथा तामर सिल्प के लिए विश दून में उत्राखंड राज्य में कुल 28 कागज मिले हैं जिसमें से जादातर मिले हैं उधम से हैं अगर नैनिताल हरी दुवार्व दहरादून डेस्टेक में नेक्स कोशें है काशिपूर सहीद देश में कुल पेपर मिल कलस्टर हैं तो काशिपूर को मिला कर कितनी दस है इसके बाद राजी की सभी पेपर मिलें समाहित हैं कहाँ पर काशिपूर कलस्टर में एशिया के सबसे बड़े काज़ उद्योग सम्हू सेंचुरी पेपर एंड पल्प बोड की मिलें कहाँ पर हैं इसका अंसर होगा लालकुवा नैनीताल में अशिया के सबसे बड़े कागज उद्योग सम्हो सैंचुरी पेपर एंड पलप बोड की मिले हैं लालकुवा नैनीताल में इसके बाद और भी उद्योग का पार्ट है अभी का लेक्चर यहीं पे रखते हैं थांक्स पर वाच्चिं